और अब एक ऐसी खबर जो हिंदुस्तान में लंबे समय से चले आए मंदिरों में होने वाली सियासी दखल से जुड़ी है केदारनाथ में उत्रखंट सरकार से नाराज पुरोहित शीरशासन कर रहे हैं और वो भी केदारनाथ तरासदी की आठवी वर्सी के दिन आखिर क्या है ये पूरा मामला इस रिपोर्ट के जरीए समझते हैं 16 जून 2013 ये वो तारीख थी जब केदारनाथ खाटी में आए प्राकरतिक आपदा ने सब कुछ तहस नहस कर दिया था इस तरासदी में 4,400 जादा लोगों की जान चली गए करीब 4200 गाउं का संपर्ख तूट गए और 2100 से भी जादा छोटे बड़े घर धराशाई हो गए और अब ठीक 8 साल बाद उसी केदारनाथ मंदिर को लेका सत्ता का तूफान उठ खड़ा हुआ है जिसके एक तरफ है उत्राखंड की तो ईरत सिंग रावा सरकार तो दूसरी तरफ है केदारनाथ तीर्थ पुरोहित समाच जुनों ने उत्राखंड सरकार के बनाए देवस्थानम बोट के विरोध में मूर्चा खोल दिया है पर फीली पहाड़ियों और सर्द मौसम के बीच केदारनाथ मंदर के सामने इस पुरोहित के शिर्शासन आंदोलन ने उत्राहंड में मंदिनों को लेकर सियासत एक बार फिर गर्मा दी केदारनाथ राजदी के आठवी बरसी यानि सूला जून से तीर समाज के पुरोहितों ने देवस्थानम बोट के खिलाव शिर्शासन आंदोलन शुरू किया पुरोहित संतोष्त रिवेदी साथ दिनों तक रोज सुपह दुपैर और शाम को केदारनाथ मंदिर के सामे शिर्शासन करेंगे और शिर्शासन के सर्ये ही देवस्थानम बोट का विरोध करेंगे मैं उत्राखन सरकार से निवेदन करूँगा आप इस बोल्ड को इस काले कानून को जल्दी से जल्दी वापस करने का निर्ने करें नहीं तो हम लोग एक उकर आन्दो लंकी तयारी करेंगे जो इस पूरा खाम्याजा आपको उत्राखन सरकार को भुकतना पड़ेगा ओम नमस्यवाई आपको बता दें कि आखर ये देवस्थानम बोड है क्या इस पर पूरोहिस समाज और उत्राखन सरकार के बीश ठनी हुई क्यों है तरसल पूरु मोख्यमंत्री त्रिवेन सिंग रावत के कारेकाल में देवस्थानम बोड का गठन हुए बोड का गठन चार धामों समेथ एक्यावन प्रमुक मंदिरों के प्रबंदन के लिए किया गए मगर चारों धामों के पुजारी और संसमाज सरकार के पैसले से नाराज है पुजारियों का कहना है कि बोड के बनने से उनके अधिकारों का हनन होगा चार धान समेत मंदिरों का प्रबंदन और चड़ावा सरकार के हाथ चला जाएगा और पंडितों पुरोहितों का रोल सिर्फ मंदिरों में पूजा करने तक रह जाएगा तीर समाज के मताबिक उत्राखंड में हाल ही में सरकार बदली तो नई सीएम तीरसिंग रावत ने देवस्थानम बोड पर दुबारा विचार करने का अस्वाशन दिया था मगर तीर सरकार वदय के उलट बोड के विस्तार में लगी जिससे संसमाज का गुस्सा साथवे आसमान पर पहुँच चुका है और मांग पूरी नहीं होने पर पुरोहितों ने 21 जून से अनिश्यत काली नहर्टाल पर जाने का भी हैलान किया है तो उत्रखंट सरकार और पुरोहित समाज के बीच ये टकराव ऐसे समय में जोर पकड़ ला है जब कोरोना के कारण चार धाम की यात्रा पर पाबंदी लगी हुई है तीर्स समाज को इस बात पर भी आपती है कि सरकार ने बिना उनकी सहमती के चार धाम यात्रा बंद करने का एहलान कर दिया तरहसल ये सारी लड़ाई मंदिर में प्रबंदन को लेकर है आपको बताने कि बद्रीना धाम में 1999 से 2000 में 58,666,000 की कमाई हुई दस साल बाद 2009, 2010 में ये कमाई 3,666,000 तक बढ़ गई आपदा के बाफजूद साल 2013, 2014 में 2,81,000 की कमाई हुई और 2019, 2020 में बद्रीनात और केदारनात से 10 करोड की आयका दावा किया गया फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात 9 बजे, सिर्फ TV9 भारत वर्ष पर